आज माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने नोटबंदी को लेकर एक अहम फैसला सुनाया। ये फैसला चार एक का फैसला था। एक माननीय जज ने, जस्टिस ने डिसेंटिंग नोट भी अपना, एक विरोध भी अपना दर्ज किया। फैसले में नोटबंदी के फैसले की जो प्रक्रिया है उसको सही ठहराया गया है। फैसले के ऊपर या फैसले के जो नतीजे निकले उस पर कोई चर्चा नहीं की, उस पर कोई निर्णय नहीं दिया। जो 1934 का आरबीआई एक्ट है उसका सेक्शन 26(2, यह फैसला सिर्फ उस पर केंद्रित था कि उसकी कोई अवहेलना नहीं हुई, उसका पालन हुआ गया। अलावा इसके माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने न इस पर कोई टिप्पणी की कि क्या नोटबंदी से आतंकवाद कम हुआ, क्या नोटबंदी से जो करेंसी सर्कुलेशन में थी, काला धन सर्कुलेशन में था, क्या वो कम हुआ। इस सब पर कहीं कोई एक शब्द भी इस निर्णय में नहीं है। तो यह कह देना कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने नोटबंदी को सही ठहराया है, मुझे लगता है गलत होगा। नोटबंदी के फैसले की प्रक्रिया को सही ठहराया है, फैसले पर कोई टिप्पणी माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने नहीं की है। यह स्पष्ट फर्क हम लोगों के दिमाग में रहना चाहिए, जो सुबह से चलाने की कोशिश की जा रही है सरकार द्वारा कि नोटबंदी जीत गई, नोटबंदी को सही ठहरा दिया गया माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा, ये बिल्कुल गलत है। जिन चार जजेस ने इस प्रक्रिया को भी सही ठहराया है, उन तक ने इसके परिणाम पर कोई टिप्पणी नहीं की है। यह बात हमें स्पष्ट तौर पे समझ लेनी चाहिए। हमारी आपत्ति, इस देश की आपत्ति परिणाम पर थी कि नोटबंदी से हुआ क्या, इस देश को क्या हासिल हुआ। जो एमएसएमई सेक्टर है वो तबाह हो गया, लाखों लोगों की नौकरियाँ गई और लोगों को जो, कई लोगों की मौतें भी हुई। तो जो मुसीबतें लोगों ने झेली और आज तक जो अर्थव्यवस्था लड़खड़ाई हुई है, उस पर कोई टिप्पणी किसी भी जज ने माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आज के निर्णय में नहीं की गई है। Now I'll read it in English also. The Honorable Supreme Court has pronounced a verdict on the process of demonetization. In the verdict, the Honorable Supreme Court pronounced that Section 26(2 of the RBI Act of, uh, uh, 1934, was it correctly applied on this decision or not? Very limited limited only to the process of demonetization, not the outcome of demonetization. Let's have this distinction very clear in our minds. The Supreme Court, even the majority verdict, 4-1, even out of those four justices, not one said anything about the outcomes of demonetization, what it did to the MSME sectors, what it did to the informal sector, what it uh, did in ter- terms of destro- destroying lakhs and lakhs of uh, employments. Nothing was opined on by the Supreme Court today in its verdicts. Let's be very clear. The majority Supreme Court verdict deals with the limited objective, limited issue of the process of demonetization, not with its outcomes. Your questions, please.
Pawan ji Pawan
Sir, BJP is saying, uh, so BJP is saying that if anything is has been done in the interest of the country and uh, it is against corruption, then Congress is bound to oppose it. What?
Ask them to go to Karnataka and tell us if corruption has gone after demonetization. Let's only talk about one state today because it's in news. Apparently, a businessman committed suicide, naming BJP leaders in Karnataka. Has corruption come down? Has terrorism come down? They keep changing the goalpost the moment they are cornered. I again repeat, to say that demonetization has been upheld by Honorable Supreme Court is totally misleading and brazenly wrong.
Pawan ji एक सवाल इधर से सर इधर पवन जी अभी तक कांग्रेस पार्टी ये कहती थी कि नोटबंदी का सरकार का 2016 का जो फैसला है वो आरबीआई से बिना कंसल्ट किए हुए लिया गया था और इस बात को लेकर कई बार आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया और हाल ही में रघुराम राजन जब राहुल गांधी से मिले थे उस इंटरव्यू में भी कहीं ना कहीं इस बात का जिक्र था कि नोटबंदी का फैसला एक तरफा तो आज क्या SUPREME COURT के फैसले के बाद आप लोग इसको क्या कहेंगे?
कांग्रेस पार्टी कांग्रेस पार्टी का सदैव पहले दिन से एक मत रहा है कि नोटबंदी का फैसला इस देश के हित में नहीं है, इस देश की अर्थव्यवस्था के हित में नहीं है और पिछले छह सालों में यह बात हमारी सही साबित हुई। लाखों लोगों ने नौकरियाँ गंवाई, एमएसएमई सेक्टर खत्म हो गया, तबाह हो गया, देश का इनफॉर्मल सेक्टर बर्बाद हो गया, न काले धन में कोई कमी आई, न नकली नोटों में कोई कमी आई, न आतंकवाद में कोई कमी आई, न नक्सल प्रभावी क्षेत्रों में कोई बहुत शांति आ गई, न कश्मीर में कोई शांति आई। तो आप बताइए, जो इन्होंने कहा था परिणाम होंगे नोटबंदी के, उनमें से एक परिणाम पर अगर नोटबंदी खरी उतरी हो तब इस पर चर्चा कर सकते हैं। कांग्रेस का मत जो उस दिन था आज भी है।
सर एक इससे अलग दिल्ली का हो गया।
पहले इस पे कर लें, दिल्ली पे तो आ ही जाएँगे। Anything else, any other question?
पवन जी, जब कोर्ट ने सही ठहराया है प्रक्रिया को, आप कह रहे हैं कि परिणाम उसके सही नहीं आए। तो क्या परिणाम को लेकर आप लोग
हमने प्रक्रिया और परिणाम दोनों पे सवालिया और निशान उठाए थे। आज एक माननीय न्यायाधीश ने यह भी कहा है कि पार्लियामेंट के माध्यम से यह निर्णय होना चाहिए था। हमारा यह मत रहा है, रहेगा, और जिस दिन यह हुआ था तब से हमारा मत यही रहा है। तो प्रक्रिया और परिणाम दोनों पर जो हमारे सवालिया निशान थे वो रहे हैं, आज भी हैं, बरकरार हैं।
तो पी चिदम्बरम साहब ने भी एक टिप्पणी करी है, उसमें उन्होंने साफ तौर पर कहा कि ये ऑल्दो ये माइनॉरिटी जजमेंट है और एक पॉइंट पे उन्होंने कहा कि कार्यपालिका ने, न्यायपालिका ने कार्यपालिका के मामले में हस्तक्षेप ना करने की एक टिप्पणी भी करी है, बात कही है वहाँ पे, उम्मीद है कि आगे भी ऐसे ही करती रहेगी। इस पे क्या क्या?
मैंने जैसा कि आपको कहा, एक न्यायाधीश ने अपनी ऑब्जर्वेशन में ये लिखा है, ये कहा है कि पार्लियामेंट को बाईपास नहीं करना चाहिए था। ये ऐसा फैसला था जो एक-एक भारतीय के जीवन और आजीविका पर प्रभाव डालता है। ऐसे किसी भी निर्णय को आप नोटिफिकेशन के माध्यम से नहीं कर सकते, इसको आपको पार्लियामेंट के माध्यम से करना चाहिए था। हम भी उसमें सहमत हैं इस बात से। Thank you.
Sir sir ये जो दिल्ली में जो मामला नहीं, वो दिल्ली का है सर, लोकल।
अभी आ रही है पीसी तो है ही भाई। क्या दिल्ली में क्या
वो उसमें मनोज मित्तल एक भाजपा के नेता हैं, तो जो लोग, जो पाँच लड़के जिनके ऊपर इल्जाम है कि लड़की को घसीटा उन्होंने रात भर, तो कुछ लोग आरोप लगा रहे हैं उनके परिवार के ही कि मनोज मित्तल जो भाजपा के नेता हैं, सह संयोजक हैं वहाँ के पार्षद वार्ड के, उनके चलते दिल्ली पुलिस ठीक तरीके से काम नहीं कर रही है और बचाया जा रहा है उन।
ये पहला उदाहरण नहीं होगा जब भारतीय जनता पार्टी सत्ता का दुरुपयोग करते हुए अपराधियों के साथ खड़ी हुई दिखे। इस देश के इतिहास में पहली बार ये हुआ, कठुआ और उन्नाव में हुआ, जब बलात्कारियों के साथ खड़ी हुई भारतीय जनता पार्टी दिखी। हाथरस में हुआ, लखीमपुर में हुआ, अपराधियों के साथ खड़ी हुई दिखी, आज तक दिख रही है। उत्तराखंड में हुआ, और अब दिल्ली में जो आप उदाहरण दे रहे हैं, उम्मीद करते हैं दिल्ली पुलिस दबाव से हटकर इस मामले में जाँच भी करेगी और न्याय भी दिलाएगी।
Sir, can you please repeat?
This is not the first time that the BJP is being seen as standing with the accused. The first time it happened was in Kathua and Unnao, then in Hathras, Lakhimpur, even in Uttarakhand, and now in Delhi. We hope that the Delhi police will investigate the matter without any interference or pressure and bring the guilty to the book.
Sir, Jammu Kashmir जो मा, मामला हुआ है सर, उसमें कई हिंदू परिवार पर आतंकी हमला हुआ, चार लोगों की मौत हो गई और कई घायल हुए।
जो बार-बार सिविलियंस पर हमला हो रहा है, पिछले तीन चार सालों में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अभी कुछ दिनों पहले हमने एक प्रेस वार्ता भी की थी, मैंने ही की थी वो यहाँ दीपावली के जस्ट बाद की थी, कि कैसे शोपियान जैसे जगह जहाँ कश्मीरी पंडित परिवार रुके रहे, ठहरे रहे, कितनी भी मुसीबत आई नहीं गए थे, अब उन्होंने भी अपना गांव, अपना घर छोड़ दिया। तो जो बड़े-बड़े दावे किए जा रहे थे, बार-बार किए जा रहे थे, नोटबंदी के बाद भी किए जा रहे थे, 370 हटाने के बाद भी किए जा रहे थे, वो तमाम दावे खोखले साबित हो रहे हैं और रोज हो रहे हैं। जो हेडलाइंस जम्मू कश्मीर से आज सुनाई देती हैं वो दिल को दहला देने वाली होती हैं। कश्मीरी पंडित वापस जाने की तो बात छोड़ दीजिए, जो वहां हैं वो वहां नहीं रह पा रहे, जम्मू आ रहे हैं या और कहीं इलाकों में जा रहे हैं। ठीक वैसे ही जो सिविलियंस, बाकी सिविलियंस की जो चिंता होनी चाहिए थी इस सरकार को, वो चिंता दिख नहीं रही। कहीं उनके कदम ऐसे नहीं उठाए जा रहे जिसमें उन उस चिंता को, इस देश की उस चिंता को दूर किया जा सके।
कश्मीर नीति फेल है क्या?
कश्मीर नीति है कहां, हम ये जानना चाहते हैं। पहले कश्मीर नीति दिखाएं तो कश्मीर नीति नाम से कोई चीज इस सरकार में नहीं है।